दोस्तों, अगर आप भी ग्लेन मैक्सवेल को एक ताबड़तोड़ बल्लेबाज मानते हैं तो हमारी इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। दोस्तों 11 नवंबर को टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का सबसे घमासान मुकाबला खेला जाना है, जिसमें पाकिस्तान के धुरंधर खिलाड़ी ऑस्ट्रेलिया के घातक खिलाड़ियों से भिड़ते हुए नजर आएंगे। ये टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का दूसरा सेमीफाइनल मुकाबला होगा और जो भी टीम इस मुकाबले में फतह हासिल करने में कामयाब रहेगी वो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार इक्कीस के फाइनल मुकाबले में अपनी जगह पक्की कर लेगी। तो चलिए दोस्तों, बताते हैं आपको कैसा होगा हाल इस जबरदस्त मुकाबले का। लेकिन उससे पहले आप सभी को क्या लगता है, बाबर आजम और डेविड वार्नर में से कौन बेहतरीन बल्लेबाज है? नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा। दोस्तों, जैसा कि हम सब जानते हैं, टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप अब अपने अंतिम चरण पर पहुंच चुका है, जिसमें कई टीमों ने बेहद ही जबरदस्त खेल का प्रदर्शन करके दिखाया। वहीं कई टीमें ऐसी भी थी जिन्होंने इतना निराशाजनक प्रदर्शन किया जो ग्रुप स्टेज से ही बाहर हो गई। लेकिन दोस्तों, इन सभी टीमों में से चार ऐसी जबरदस्त टीम थी जिन्होंने दमदार खेल का प्रदर्शन करके सेमीफाइनल में अपनी जगह पक्की कर ली है, जिसमें पाकिस्तान, ऑस्ट्रेलिया, इंग्लैंड और न्यूजीलैंड जैसी टीम है। दोस्तों, पहला सेमीफाइनल मुकाबला तो न्यूजीलैंड और इंग्लैंड के बीच में खेला जाना है, जिसमें हमें जबरदस्त खेल का प्रदर्शन देखने को मिलेगा और जो भी टीम इस मुकाबले में जीतेगी वो फाइनल में अपनी जगह पक्की कर लेगी। वहीं दोस्तों, दूसरा सेमीफाइनल मुकाबला पाकिस्तान और ऑस्ट्रेलिया के बीच में खेला जाना है, जिसमें हमें सौ प्रतिशत जबरदस्त खेल का प्रदर्शन देखने को मिलेगा, क्योंकि इन दोनों ही टीमों ने इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बेहद ही जबरदस्त खेल का प्रदर्शन करके दिखाया है। जहां ऑस्ट्रेलिया की टीम अपने ही टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में सिर्फ एक मुकाबला हारी है, वहीं पाकिस्तान की टीम अब तक इस वर्ल्ड कप में एक भी मुकाबला नहीं हारी है। इन दोनों ही टीमों ने इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बेहद ही जबरदस्त खेल का प्रदर्शन करके दिखाया, इसलिए ये दोनों ही टीमें टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जीतने की प्रबल दावेदार हैं। इसलिए जाहिर सी बात है कि जब ये दोनों टीमें दूसरे सेमीफाइनल मुकाबला खेलने आमने सामने भिड़ती हुई नजर आएंगी, तब हमें बेहद ही शानदार प्रदर्शन देखने को मिलेगा। दोस्तों, इस मुकाबले में अगर पाकिस्तान के कप्तान बाबर आजम टॉस जीतने का फैसला लेते हैं तो वो बिना किसी हिचकिचाहट के पहले गेंदबाजी करने का फैसला लेंगे, क्योंकि उनकी टीम के गेंदबाजों ने इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में बेहद ही जबरदस्त खेल का प्रदर्शन करके दिखाया है, जिसकी बदौलत ही वो भारत और न्यूजीलैंड जैसी टीमों को हराने में कामयाब रह सके। इसलिए वो शानदार गेंदबाजी का प्रदर्शन करके ऑस्ट्रेलिया टीम पर दबाव बनाने की कोशिश करेंगे। लेकिन दोस्तों, ऑस्ट्रेलिया टीम के सलामी बल्लेबाज डेविड वार्नर और एरोन फिंच भी हैं, जो कि जबरदस्त फॉर्म से गुजर रहे हैं। इसलिए पाकिस्तान के गेंदबाजों के लिए इन दोनों बल्लेबाजों को रोकना इतना ज्यादा आसान भी नहीं होगा। इस मुकाबले में ऑस्ट्रेलिया की टीम को शानदार शुरुआत दिलाने में सबसे अहम योगदान रहेगा डेविड वार्नर का, जिन्होंने अब तक इस टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप में जबरदस्त बल्लेबाजी का प्रदर्शन करके दिखाया है। इसलिए अगर ऑस्ट्रेलिया टीम को एक शानदार शुरुआत कोई दिला सकता है तो वो है सिर्फ डेविड वार्नर। वहीं दोस्तों, एरोन फिंच भी उनका जबरदस्त साथ देते हुए नजर आएंगे। लेकिन साथ ही साथ पाकिस्तान की ओर से भी हमें लगातार शानदार गेंदबाजी का प्रदर्शन देखने को मिलेगा, जिसकी वजह से पहली पारी में ऑस्ट्रेलिया टीम का स्कोर पहले पावर प्ले यानी कि छह ओवर में एक विकेट खोकर पैंतालीस रन हो सकता है, जिसमें शाहीन अफरीदी अपनी जबरदस्त गेंदबाजी से चकमा देते हुए लगभग पंद्रह से बीस रन के अंतराल में आउट कर देंगे। वहीं दूसरी ओर से डेविड वार्नर लगातार शानदार बल्लेबाजी का प्रदर्शन करते रहेंगे। इसके बाद दोस्तों बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे मिचेल मार्श, जो डेविड वार्नर का जमकर साथ देंगे, लेकिन इमाद वसीम की जबरदस्त गेंदबाजी के सामने मार्श का बल्ला नहीं चल सकेगा, जिसकी वजह से वो 15 रन से पहले ही अपना विकेट गंवा बैठेंगे। इसी के साथ दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम 10 ओवर तक लगभग 60 से 70 रनों के अंतराल में दो विकेट खो चुकी होगी, लेकिन मुकाबले का रुख तब पलटता हुआ नजर आएगा क्योंकि जब बल्लेबाजी करने के लिए आएंगे ग्लेन मैक्सवेल, जो अपनी ताबड़तोड़ बल्लेबाजी से पाकिस्तान के गेंदबाजों की जमकर पिटाई करेंगे। वहीं अब डेविड वार्नर भी अपना बल्ला पूरी तरीके से आजमा चुके होंगे और वो अपना अर्धशतक पूरा करके ग्लेन मैक्सवेल के साथ मिलकर पाकिस्तान के गेंदबाजों की जो पिटाई करेंगे उसकी कल्पना तो बाबर आजम ने भी अपने सपनों में भी नहीं की होगी। इसके बाद दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम 20 ओवर में लगभग 170 से 175 रनों का स्कोर खड़ा कर लेगी, जिसमें सबसे महत्वपूर्ण पारी डेविड वार्नर की होगी, जो इस मुकाबले में पैंसठ से 70 रन बनाने में कामयाब रहेंगे। वहीं ग्लेन मैक्सवेल भी शानदार अर्धशतक की पारी खेलने में कामयाब रहेंगे। उसके बाद मार्कस स्टोइनिस, मैथ्यू वेड और एस्टोन एगर भी शानदार बल्लेबाजी करते हुए ऑस्ट्रेलिया की टीम के स्कोर में महत्वपूर्ण योगदान देंगे। लेकिन दोस्तों ऑस्ट्रेलिया की टीम शायद इस लक्ष्य को बचाने में कामयाबी प्राप्त ना कर सके, क्योंकि पाकिस्तान के सलामी बल्लेबाज बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान अपने सर्वश्रेष्ठ फॉर्म से गुजर रहे हैं और ये दोनों बल्लेबाज इस मुकाबले में पाकिस्तान की टीम को एक जबरदस्त शुरुआत दिलाने में कामयाब रहेंगे। दोस्तों ये दोनों साथ मिलकर इतनी जबरदस्त बल्लेबाजी करेंगे जिसके बाद तो ऑस्ट्रेलिया के खतरनाक गेंदबाज जैसे कि मिचेल स्टार्क, पैट कमिंस और जोश हेजलवुड भी इनके सामने पानी पीते हुए नजर आएंगे। बाबर आजम और मोहम्मद रिजवान साथ मिलकर इस मुकाबले में टीम का स्कोर पहले 10 ओवर में 80 तक ले जाने में कामयाब रहेंगे, जिसमें बाबर आजम शानदार अंदाज में बल्लेबाजी करते हुए 40 से 45 रन बना लेंगे। वहीं मोहम्मद रिजवान भी ताबड़तोड़ अंदाज से बल्लेबाजी करते हुए 35 से 40 रन बना लेंगे और इन दोनों को एक बेहतरीन शुरुआत मिल जाएगी। वहीं दोस्तों अगर इन दोनों में से अगर कोई भी आउट भी होता है तो पाकिस्तान की टीम में फखर जमान, आसिफ अली और शोएब मलिक जैसे बल्लेबाज हैं, जो ताबड़तोड़ अंदाज से बल्लेबाजी करते हुए पाकिस्तान की टीम को इस मुकाबले में एक जबरदस्त जीत हासिल कराने में अहम योगदान देंगे। बाबर आजम इस मुकाबले में शानदार अर्धशतकीय पारी खेलेंगे। वहीं मोहम्मद रिजवान 45 रन तो बड़ी आसानी से ही बना लेंगे। वहीं अंत में आसिफ अली और शोएब मलिक साथ मिलकर जबरदस्त अर्धशतकीय साझेदारी करके पाकिस्तान की टीम को इस मुकाबले में जबरदस्त जीत हासिल करके फाइनल तक ले जाने में कामयाब रहेंगे। लेकिन दोस्तों आप सभी को क्या लगता है, क्या पाकिस्तान की टीम इस मुकाबले में इसी तरीके से खेल का प्रदर्शन करके फाइनल तक पहुंचने में कामयाब रहेगी या नहीं? हमें नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट करके जरूर बताइएगा और ऐसी खबरों के लिए सब्सक्राइब करिए हमारे यूट्यूब चैनल को।